ओम शांति आप सबको स्वागत है आज हम चार मार्च की इश्रीवदान की रिकॉर्डिंग कर रहे हूं कब गब हमारे जीवन में सामने ऐसे तेड़े मढ़े रस्ते आते हैं जिनको कहते हैं कि नहीं भाई यह रस्ते पर चलना पड़ेगा नहीं तो जीवन कैसे कटेगा या थम कहते हैं कि उल्टे तरीके से हमें उल्टी उंगली से हमें गहीं निकालना आना चाहिए तो उल्टा बनना पड़ता है क्योंकि कल्यूक चल रहा है दुनिया बहुत बुरी है जब तक उल्टे नहीं बनोगे तब तक तुम सीधर रस्ते पर चलनी सकते हो तो ये भी उल्टी सोच होगी इस हो कहेंगे परमात्मा कहते हैं कि क्रुकेट सोच और इस सोच से हम कभी न कभी या और ज्यादा तर दिखा जाते हैं हमेशा हम गड़ों में गिरते आते हैं सदा भरपूर्ता की अनुबुती द्वारा तेड़े रस्ते को सीधा बनाने वाले शक्ति अवतार भवा सदा शक्ति के गुणों के शक्ति कौन से होगी सेहन करने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, निर्णे लेने की शक्ति, परखने की शक्ति होगी आपकी सहयोग करने की शक्ति होगी आपकी, साती साथ सब चीजों को समाने की शक्ति होगी यह सारी शक्तिया है तो फरभाटव कहते हैं सदा शक्ति गुनों के ग्यान के खुशी के खाजाने से भरपूर रहो तो आत्मिक ग्यान की मुझे यह सारी दुनिया की सिचुlexinen को सारी आत्माँ खमयों को आत्मिक तरिकाष देखना हैं उनके भौतिक तरिकाष से नहीं चीजों के हम answers ढूंडते हैं और हम फस जाते हैं मेरे तेरे में लेकिन अगर हम आत्मा के उर्जा के शक्ति के अनुसार infinite बेहत की शक्ति के अनुसार हम हर चीज को देखना शुरू करें तो हमें वो रस्ते अब सीधे दिखने शुरू होते हैं मेरे साधी के इस त्यूनियर है मैं मेरे सानियर हूँ हूँ तो तो फिर औहुंकार की करेंट रस्ते तेढ़े होने शुरू हो जाता है लेकिन आत्मेक्स पितरफ में देखरी देखें तो रस्ते शीधे हूने शुरू हो जाते हैं खुशी के खाजाने से भरकूर रहो तो भरकूरता के नशे से तेड़ा रास्ता भी सदा सीधा हो जाएगा क्योंकि उसमें आप विज्डम यूज़ करेंगे विबेक यूज़ करेंगे शक्ति यूज़ करेंगे गुण को यूज़ करेंगे तो खड़ा बन जाएगा और खड़े में गिरने से मोच आएगी लेकिन कौन सी मोच है शरीर वाली मोच नहीं यह जो कमजोर और खाली होते हैं उन्हें संकल्पों की मोच आती है क्या करूँ, कैसे करूँ कैसे होगा, कौन करेगा क्यों नहीं करता है, ऐसे क्यों नहीं करते हैं वह आएशे करना चीह था, यह सब क्या है, संकल्पों की मोच आतीड़े मीडे रस्ते मन में कभी शांती हो नहीं सकती है परवान थो कहते हैं, शक्ति अवतार अर्थात तेड़े को सीधा करने का कॉंट्राक्ट लेने वाले आप तेड़ों क्या करेंगे सीध़ा करेंगे विच भी दिखाए तो कोई आपका जीवन में कोई कारे करने का अगर अगर तेड़ा रस्ते से चले तो सारी बिल्डिंगी तीड़ी बन जाए लेकिन अगर वह सीधे रस्ते से चले तो सब खुछ आ यह आपका सीधा होना शुरू हो जाए परवनतों कहते हैं ऐसा कंट्रक्ट लेने वाले कभी यह नहीं कह सकते की यह रास्ता तेड़ा है मुझे ररस्ता पे चलना पड़ेगा नहीं कह सकते अगर कोई गिरते हैं तो attention की कमी है या बुद्धी भरपूर नहीं है attention की कमी है आप परख नहीं पाए situation को आप उसमें judge नहीं कर पाए कि क्या करना चाहिए था यह आप निर्णे नहीं ले पाए यह लगा नहीं यह तीड़ा रस्ता उसमें तो परमा तो कहते हैं उससे बोच बढ़ता है आपके उपर और आप खड़े मेंहीं अपने बनाए हुए करमों के यह को ख़टे मेंहीं करते हैं क्योंकि आप शौट्कर्स लेने ही ख़़ग já तो अमूल लेविद्या को आके ले सकते हैं, ओम शान्ति इसके साथ.